हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू शिवा लेर्निंग फॉर मोर अपडेट्स यू के लोग इन टो आर वेबसाइट www.shivalearning.in तो फ्रेंद्स इस लीडियो में मेरे पास मैरिकल के स्टूरियंट्स के लिए काफी अच्छी गुड न्यूज है जिसके अंदर गॉर्मेंट ने ये कहा है कि इसी साल से 5-6,000 सीट अभी और बढ़ सकती है MBBS की तो देरी ना करते मैं शुरू करता हूं मेरे पास एक अर्टिक है और वो क्यों इंग्रीज करना चाहते है अब इसे आप इलेक्शन का टाइम कह कि उसका फायदा मान लो या कुछ भी बट इस साल से सीट इंग्रीज होने के बहुत ज़्यादा चांसेज है मैं आपको पढ़के बताता हूं मैं थोड़ा और आगे पढ़के आपको बताता हूं इसके बात पर आपको बताता हूं इसके लागे अपारेस्ट्य भी अशन किसे जहाँ झालेजों पोड़। आपको बताता हूं पता दू गुवर्मेंट नहीं यह बोला है कि अगर यह परपोजल आ जाता है तो यह अलोग करेगा एक्जिस्टिंग मेडिकल कॉलेज जिसमें सीट इंक्रीज करने के लिए और जो पर्मिट जो नए न्यू मेडिकल कॉलेजिस को जिनको पर्मिट मिल चुका है ऑपरेशनल क इन्फरास्टरक्चर और फैकल्टी रिकर्मेंट कंगी अगर पूरी नहीं भी होती है तो इतना स्टार्ट कर लें जितना बन गया में अतनी सीट कर लें वह इसमें अगी लिखा है उसमें और बात लिखी गई है कि इसमें एक लॉव है ओपनिंग ऑफ और रहियर कोर्स इनिग रेगुलेशन 2000 ये एक मेडिकल काउंस एक है इंटिन मेडिकल काउंस एक्ट सारे हैं ये बोला है कि सारे कॉलिजिस को ये रूल फोलो करना है अगर कोई भी नया मेडिकल कॉलिज बनता है तो बट उसके अलावा क्योंकि अभी यह कहलो election का टाइम है या फिर कुछ भी है बट अभी बस बट उसको ध्यान में नहीं रखा जा रहा है इंस्टीड अभी वो यह कह रहे हैं कि अगर किसी कॉलेज में 50 MBBS सीट तर उसमें बढ़ाने को बोला है बट उसके बड़ इंफरस्ट्रक्चर तयार नहीं हुआ है फैकल्टी रिशियो नहीं बना है तो वो 30 ही बना ले जितना उसका तयार होगी इंफरस्ट्रक्चर वो उसी में क्लसे स्टार्ट कर दें स्टब्स कर बाने स्टार्ट कान लाइब कर देंफराने स्ट्रक्चर वोले कि जड़ाने स्टेट उसमेट प्रशफरे कि इंफर नहीं है, we want to let it increase 30 seats if it does not fulfill criteria for total 100 MBBA seats तो आपको पता चली गया होगा जैसा आर्टिकल में लिखा है अगर कोई medical college में 50 seats हैं और वो 50 seats और बढ़ाना चाहता है बट वो criteria fulfill नहीं करता है तो उसको 30 seats से increase करनी दी जाएं इसके नीचे आप देख सकते लिखा हुआ है लास्ट लाइन में official states if the regulations are amended 5000 to 6000 more seats could be added to medical colleges तो गाइस यह सब इसी साल से हो सकता है एक officials ने यह बोला है कि अगर यह regulation amended हो जाते हैं तो 5000 to 6000 seats इसी साल से medical colleges में add हो सकती है तो गाइस वैसे भी लोकसवा election का time है और इस time पे बहुत सारी नहीनी चीज़े हो रही है और काफी फायदा मिल रहा है तो शायद यह फायदा medical के students के लिए बहुत अच्छा हो तो ऐसी regular updates में आपको देते रहूँँगा उसके लिए हमारा चलर श्वालर रेंडिंग जरू स शेयर करें मिलते नई वीडियो में ऐसी नई नई जानकारियों के साथ तब तक के लिए नमस्कार